सबसे पहले तो डॉक्टर बाबा साब भीमराव अंबेतकर जी की जैनती के मोके पे मैं नागपूर में था, महरास्ट में था और उस वक्त ख़वर आई कि कॉंग्रेस पार्टी ने मुझे दिल्ली से पत्याशी बनाया है तो मैं दिल्ली की जनता का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, उनको कोटी-कोटी धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के हमारे सभी कारिकरताओं का, सभी नेताओं का, सभी पूर विधायकों का, सांसदों का, मंत्रियों का, कि उन्होंने ये फैसला लिया है, इससे एक मेसेज जाएगा देश में, कि हम मजबूती से जो है, लोग सभा चुनाव लड़ रहे हैं, और इसी मौके पे हम धन्यवाद देना चाहते हैं, हमारे कॉंग्रेस पार्टी के सिर्ष नितरित्यों का, कि उन्होंने मुझे योग की समझा है, दिल्ली की जो देश की राजधानी है, वहां से प्रत्यासी के तौर पे खरा कर जिन लोगों के साथ भी, चाहें वो किसी भी जाती वर्ग, समुदाय के हों, किसी तरह का कोई अन्याय हो रहा है, तो उस अन्याय को समाप्त करके न्याय के स्थापना करना, जो हमारा न्याय पत्र है, उसके संकल्पों को लागू करने की हम कोशिश करेंगे, उनके उम्मीर कोई गेम होता है तो दो टीम होती है तो कोई ना कोई तो सामने होता ही मेरे ख्याल से विक्ति महत्पुर्ण नहीं होता है विचार महत्पुर्ण होता है मुद्दा महत्पुर्ण होता है दस साल से वो सांसद हैं तो वो बताएं नौर्थिस की जनता को नौर्थिस दिल्ली की सिर्फ और सिर्फ जो इंडिया ब्लॉक की पार्टियां हैं उनको परिशान करना तंग करना जिसा कि आप जानते हैं कि दिली के चुने हुए मुख मंत्री को बिला बज़ जेल में डाल दिया गया है तो जो एक चुनी हुई सरकार है उसको और स्थिर करने का प्रियास किया जा जरूर पूछेगी और इसका जवाब मानियशान सज्जी को देना परेगा पूछले बार आप जिनके किलाब चुनाओ लड़ते हैं उनका एक बयान अभी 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 आ है घिर्दा सिंग कह रहे हैं कि आपकी बात में एक सच्चाई होनी चाहिए एक इमानदारी होना चाह अब बताइए वो किस मूँ से ये बात कह रहे हैं जब वो खुदी जो है कॉंग्रेस के कई सारे जो हारे हुए नेता हैं उनको ED का डर दिखागर के CBI का डर दिखागर के भाजपा में सामील करा लिया है तो मुझे लगता है कि ये सब भटकाने वाली बात है वो इसी तरह क हम प्रदानमंत्री हो या भाजपा के कौई भी नेता हूँ आज उनके पास कोई एजणडा नहीं है वो ये बताने में सक्षम नहीं है कि 10 साल में उन्होंने देश के लिए क्या किया है दिल्ली के लिए उन्होंने क्या किया है दूसरी तरफ इंडिया ब्लॉक है और इंडिया ब्लॉक के हर पार्टी के नेता के उपर मनवानी कारवाई की गई है